बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Skyline classroom. Skyline classroom में आज का हमारा जो टॉपिक है वो है middle English period after Chaucer. क्योंकि पिछला जो हमने क्लास पढ़ा था उसमें हमने चासर की एज पढ़ी थी, ठीक है, जो कि फोर्टीन सेंचुरी तक चलता है। और आज हम पढ़ेंगे कि मिडिल इंग्लिश जब शुरू होता है चासर के बाद। तो historians believe that after Chaucer there was rarely something to highlight, यानी चासर के बाद जो कोई ऐसी चीज़ इम्पोर्टेंट थी नहीं जिसको हाईलाइट किया जाए। लिटरेरी फिगर्स उसमें लिटरेरी जो वर्क्स थे उसके अंदर, चाहे वो पोइट्री हो या प्रोज़ हो, उसके अंदर कोई ख़ास जो है ऐसी चीज़ नहीं थी। अच्छा, हम ये पढ़ रहे हैं वन लाइनर जो है ना, जो क्वेश्चंस होते हैं, वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं, हम उसको पढ़ रहे हैं। इसमें हमें पता चलता है कि एक एक लाइन को हम पढ़ेंगे और उसको एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे, ठीक है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा जो है ना शॉर्ट जो है चीज़ें मिलती हैं और उसका जो एक्सप्लेनेशन होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। यानी आप किसी को थ्योरेटिकली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ उस लाइन को समझ लें तो आपको पता चल जाएगा कि इस एज के अंदर क्या-क्या हुआ है। अच्छा, नंबर टू पर जो है, नंबर टू पर ये है, end of the middle English period begins with the war and chaos. जो मिडिल इंग्लिश है उसका जो एंड है वो जैसे ही ख़त्म होता है, यानी शुरू होता है, आ, तो उसमें जंग शुरू हो जाती है, क्योस शुरू हो जाता है और ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। Many historians believe that it was a preparation for the great age to follow, जो कि एलिजाबेथन एज थी। यानी काफ़ी जो हिस्टोरियंस थे उनका मानना था कि जो मिडिल इंग्लिश है आ, या जो चासर के बाद की जो पीरियड है वो असल में एक प्रिपरेशन थी, क्योंकि ख़ुद चासर जो है वो भी एक मॉर्निंग स्टार ऑफ रिनेसा कहा जाता है। तो एलिजाबेथन पीरियड जो है वो आने वाला था, तो एलिजाबेथन पीरियड को ही जो है ना आप रिनेसा भी कह सकते हैं। तो रिनेसा या एलिजाबेथन पीरियड की ये कुछ ऐसे कह लें कि ये फॉरकास्ट थी या निशानियाँ थीं जो कि अब शुरू हो चुकी थी। उसके बाद है दूसरी लाइन है, spirit of the Renaissance running deep and strong, ठीक है। Many issues were getting resolved. जो रिनेसा था उसका जो स्पिरिट था, यानी जो उसका आ, आने का जो एक सिग्नल थे वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहे थे। बहुत ज़्यादा चीज़ें जो पहले बिखरी हुई थी या जो प्रॉब्लम्स थे वो इश्यूज़ जो थे वो अब रिजॉल्व होने जा रहे थे, ठीक है। ख़ास तौर पर 116 इयर्स वार जो थी वो ख़त्म हो गई यहाँ पर, ठीक है।
तो 116 इयर्स वार जो थी वो भी ख़त्म होने लगी थी, यानी England was gearing up towards the settled dynasty और इंग्लैंड जो थे अब वो एक बहुत ही बड़ी डायनेसिटी की तरफ जो है ना कदम उठा चुका था। रिफॉर्म्ड रिलीजन, अब रिलीजन जो था उसमें काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आ चुकी थी। पीपल यूनाइटेड एंड प्रोग्रेसिव, अब लोगों में इत्तेहाद आ चुका था, यूनिटी आ चुकी थी और वो बहुत ज़्यादा तरक्की पसंद थे या तरक्की कर रहे थे। After Chaucer in fifteen century Hudson says, अच्छा चासर के बाद फिफ्टीन सेंचुरी के दौरान हडसन ने कहा little enough to inspire much repress literary genius, ये कहा था फिफ्टीन सेंचुरी के लिए, यानी चासर की मौत के बाद हडसन ने अपनी बुक के अंदर ये कहा था कि little enough to inspire much to repress literary genius. अच्छा उसके बाद है इसमें है unfavourable conditions for literary productions. हाँ, यहाँ पर ये मसला था कि क्योंकि चासर के जाने के बाद जो कंडीशंस थी वहाँ पर वो कुछ किसी लिटरेरी या अदबी प्रोडक्शंस के लिए या पैदावार के लिए नामौज़ूं थी। Low state of education, education का रेट बहुत ज़्यादा गिर चुका था, यानी एजुकेशन को इतना ज़्यादा नहीं दिया जा रहा था, प्रीफर नहीं किया जा रहा था। Universities buried deep in medieval philosophy, universities में तकरीबन जो है मेडिवल फ़िलासफ़ी जो थी बहुत ज़्यादा फोकस की जा रही थी, वो पढ़ाई जा रही थी, नई साइंस या नई चीज़ें जो थी वो नहीं पढ़ाई जा रही थी। राइजिंग मिडिल क्लासेस, यहाँ पर जो मिडिल क्लासेस थे उनका जो है राइज हो रहा था, यानी वो ऊपर आ रहे थे, ऊपर उठ रहे थे सोसाइटी के अंदर। Hostile to intellectual interest, intellectual interest जो थे वो मतलब उसके लिए मौजू नहीं थे। आ, ये जो हालात थे फिफ्टीन सेंचुरी के। मर्सेनरी एंड सॉर्डिड, जो मर्सेनरीज थे, जो सॉर्डिड मतलब जो थे आ, तो उनके लिए मोरली डिग्रेडेड चीज़ें थी वहाँ पर, ठीक है। आ, अच्छा उसके बाद है यहाँ पर डी जनरेशन ऑफ रिलीजन, ठीक है, परसिक्यूशन, ख़ास तौर पर रिलीजन के अंदर आ, जो थी परसिक्यूशन जो यानी सफरिंग्स वगैरह थी या जिसको सज़ा दे दी जाती थी वो भी अब जो है आ, कम हो रही थी, ठीक है। पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स थे उसको फॉलो किया जाता था, अब जो है उसमें काफ़ी बदलाव आ रहा था। Middle age considered as a dark and medi dark age, ठीक है। अब मिडिल एज को कंसिडर किया जाता है डार्क एज के तौर पर भी माना जाता है मिडिवल एज को, ठीक है। In the middle age romance of the religion was dominant due to the monopoly of the church. Middle age जो थी उसमें रिलीजन की जो थी वो डोमिनेंस ज़्यादा थी क्योंकि वहाँ पर चर्च का बहुत ज़्यादा असर रसूख था। Persistent Priest were only the educated class, क्योंकि उस वक्त प्रीस्ट थे, एजुकेशन सिर्फ प्रीस्ट एजुकेटेड थे, प्रीस्ट जो थे चर्चों के अंदर वो एजुकेटेड थे। Use of Latin in church and French in courts, यहाँ पर जो यूजेज है फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर, मिडल इंग्लिश के अंदर, मिडल एज के अंदर, तो वहाँ पर चर्च में लैटिन बोली जाती है एंड फ्रेंच जो है कोर्ट्स के अंदर बोली जाती है। No informed criticism, no informed criticism, no free criticism, यानी क्रिटिसिज्म को अलाउ नहीं किया जा रहा था, ठीक है, और क्रिटिसिज्म नहीं किया जा रहा था, जैसी चीज़ें थीं वैसी की वैसी थीं। Therefore no less, no or less production literary output, तो इसमें इसी वजह से क्रिटिसिज्म ना होने की वजह से जो लिटरेरी जो फील्ड थी या लिटरेचर की जो फील्ड थी उसमें काफ़ी चीज़ें नहीं आई ऊपर। उसके बाद है but again there was not all dark, पर सारी चीज़ें डार्क नहीं थी, क्योंकि मिडल जो एज है उसके अंदर उसको हम डार्क एज तो कह रहे हैं मगर सारी चीज़ें डार्क नहीं थी। But a ray of hope, क्योंकि वहाँ पर एक उम्मीद थी कि जो है रिनेसा आएगा, ठीक है ना, रिनेसा यानी रिबर्थ ऑफ नॉलेज, क्योंकि वहाँ पर जो निशानियाँ थी मिडिल क्लास का ऊपर आना, ठीक है, और जो चर्च या प्रीस्ट के अंदर जो उनकी डोमिनेंसी थी वो सिर्फ़ और सिर्फ रिलीजन के चर्च के अंदर रह चुकी थी, अब वो सोसाइटी के अंदर इतने डोमिनेंट नहीं थे, ठीक है, और जो रिलीजन की जो सख्ती थी या जो स्ट्रिक्टनेस थी वो भी अब काफ़ी हद तक जो है ख़त्म हो चु मतलब हो रही थी। काफ़ी चीज़ें जो हैं वो अब आ, मतलब एक टाइम था, एक एक, एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा था जिसमें रिनेसा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। और उसके बाद है द वार्स ऑफ रोजेस, ठीक है, जो जंग थी जिसका नाम है द वार्स ऑफ रोजेस, जो कि तीस साल तक चली, ठीक है, between the house of Yorkshire and the house of Lancaster. Lancaster और यॉर्कशायर के बीच में तीस साल तक जंग चली थी, ठीक है। अच्छा, इसके ये जो जंग थी द वार ऑफ रोजेस, इससे जो है ना आ, एक जो सीरीज़ है द गेम ऑफ थ्रोन्स जो है वो इससे इंस्पायर होकर बनाई गई थी। आपने सीरीज़ देखी हुई गेम ऑफ थ्रोन्स, वो भी इसी से बनाई गई है, ठीक है जी, द वार्स ऑफ रोजेस से। अच्छा, उसके बाद है कुछ लाइनेज है, किंग एडवर्ड था थ्री, ठीक है, जो कि जिसकी डेथ हुई थी, किंग एडवर्ड थ्री की डेथ हुई थी थर्टीन सेवेंटी सेवन में, ठीक है, और उसके चार बेटे थे। He left four sons. सबसे पहले एडवर्ड था, ठीक है, एडवर्ड द ब्लैक प्रिंस जिसे कहते हैं, और जो कि उसकी डेथ हो चुकी थी और मतलब उसके बाद उसका जो बेटा था रिचर्ड टू, उसको क्राउन पहनाया गया, जिसकी वजह से ज़्यादा जो है ना कियास जो है ना पैदा हुआ। क्योंकि लाज़मी बात है जो दूसरे बेटे थे, जैसे ये दूसरा जॉन ऑफ गॉन्ट है, एडमंड है, यॉर्क है, ठीक है, और उसके बाद ये है, ये इनके बीच में एक जंग शुरू हो चुकी थी जिसमें आप थ्रोन की वजह से वो जंग कर रहे थे, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद जैसे ही रिचर्ड टू आता है तो हेनरी जो फोर है, ठीक है, हेनरी फोर, उसने रिबेलियन जो है किसके ख़िलाफ़, एडवर्ड टू के ख़िलाफ़ यानी बगावत शुरू कर दी थी, ठीक है। उसके बाद हेनरी फाइव जो आता है, हेनरी फोर के बाद उसको जो है ना क्राउन पहनाया जाता है हेनरी फोर के बाद, ठीक है, और उसकी जो है मतलब ताजपोशी की जाती है। अच्छा, उसके बाद हेनरी द सिक्स आता है जो कि बहुत ही मासूम होता है, उसकी इतनी एज नहीं होती, ठीक है। और उसके बाद दूसरा ये है कि वो शादी करता है एक फ्रेंच गर्ल से, ठीक है, जिसकी वजह से आ, मतलब काफ़ी इसको प्रॉब्लम्स होती हैं फ्रेंच के फ्रेंच में शादी करने की वजह से, क्योंकि इंग्लैंड जो था वहाँ पर ये अलाउ नहीं था। उसके बाद इनकैपेबल किंग इसको कहा जाता है, यानी ये आ, जो है लायक नहीं था बादशाहत के, ठीक है। उसके बाद एडमंड जो है, एडमंड ड्यूक ऑफ यॉर्क जो होता है वो एडवाइज़र बनता है हेनरी सिक्स का, ठीक है, और उसकी भी आंख थी यानी नज़र थी इसके ऊपर, इसके ताज के ऊपर, ठीक है जी। अच्छा, अब हम आते हैं, आगे चलते हैं पोइट्री की तरफ। पोइट्री जो है इस एज के दौरान, मिडिल इंग्लिश मिडिल एज के दौरान most of the poetry was imitative. Chaucerian जो पोइट्री थी पुअर क्वालिटी एंड लाइफलेस थी, यानी तकरीबन जो इसमें पोइट्री जो थी वो इमिटेट की जा रही थी दूसरे लोगों से या दूसरे लिटरेचर से इमिटेट की जा रही थी रही थी। और जो चासेरियन पोइट्री थी उसको भी कॉपी किया जा रहा था और उसकी जो क्वालिटी थी, मतलब जो इमिटेटिव थी, उसकी क्वालिटी इतनी ख़ास नहीं थी और उसमें ज़िंदगी नहीं थी, मतलब ऐसे कह लें एक स्पिरिट नहीं था, जज्बा नहीं था। Poetry flourished in Scotland little better. Scotland में पोइट्री जो है काफ़ी जो है ना अच्छे तरीके से ग्रो कर रही थी, मोर ओरिजिनल, उसमें लव था, लव फॉर नेचर था, ये सारी चीज़ें थी। उसके बाद रॉबर्ट हेनरीसन आता है जो कि ट्रू स्कॉटिश क्वालिटी अपनी पोइट्री के अंदर लाता है। उसके बाद विलियम डेनबर आता है, greatest British poet between the Chaucer and Spenser, यानी चासर और स्पेंसर के बीच में जो बेहतरीन एक पोइट है वो विलियम डेनबर माना जाता है और इसने काफ़ी जो है ना चीज़ें लिखी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है बैलेड लिटरेचर, बैलेड लिटरेचर के अंदर इंक्रीजिंगली पॉपुलर, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने लगी थी। इसमें बैलेड जो था वो पॉपुलर होने लगा था। Fostered a love for poetry among the people, और इसकी वजह से लोगों का जो चाहत है पोइट्री की वो बढ़ रही थी। अच्छा, प्रोज़ में आते हैं। प्रोज़ मिडल एज के दौरान वाज प्रॉमिसिंग देन पोइट्री, यानी uh, जो है पोइट्री से uh, मतलब जो है ना थोड़ा बहुत प्रॉमिसिंग था। For instruction and entertainment only, prose जो है वो सिर्फ और सिर्फ हिदायतों के लिए, इंस्ट्रक्शंस के लिए और इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था, उसको उसको ज़्यादा इतनी फ़ौकियत हासिल नहीं थी। ठीक है, रेजिनाल्ड पीकॉक, रेजिनाल्ड पीकॉक जो है आ, ये एक प्रोज राइटर है जो कि रिलीजियस राइटिंग इसने बहुत लिखी। ठीक है, और कंट्रोवर्शियल टॉपिक भी इसने लिखे। Sir John Fortescue, sir John Fortescue भी एक प्रोज राइटर है। पॉलिटिकल ट्रीटीज़ इन्होंने लिखी on difference between the absolute and the limited monarchy. ठीक है, ये था मिडल इंग्लिश या मिडल सॉरी एज के हवाले से जो कि after the death of Chaucer था। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा।